पूरे ही देश्वर में इस वक्त गुजरात और हिमाचल प्रदेश की विधान सभा चुनाव चर्चा का विश्यव बने हुए हैं और दोनों ही राज्यों में इस वक्त तिरकोडिय मेती महा मुकाबला देखने को मिल रहा है गुजरात में आम आदमी पाटी मैदान में उतराई है भारतिय जनता पाटी और कौंग्रेस को यहां पर कई बड़ी चिनोतियां देती हुई नजर आ रही है तो वहीं हिमाचल प्रदेश में भी यही जंग देखने को मिल रही है 12 नवंबर को हिमाचल प्रदेश में चुनाव होने चा रही है वहीं गुजरात में एक और पांस दिसम्बर को मद्दान होगा और आठ दिसम्बर को नतीजे सामने आएंगे देखना दिल्चस होगा कि आखिरकार गुजरात और हिमाचल प्रदेश में किस पार्टी की जीत होती है लेकिन दूसरी ही तरफ राजिस्थान में जो स्यासी संकट गहराया हुआ है इस स्यासी संकट के बीज बीजेपी लगातार हुकार भर रही है जी हाँ मुझुदा मुख्य मंत्री अशोग गहलोत और उनका पूरा ही गुट जहां एक तरफ खिलाफ खड़े हुआ है यूवा नेता सचिन पाइलेट को क्योंकि गहलोत गुट नहीं चाहता है कि सचिन पाइलेट को मुख्य मंत्री पत के लिए दाविदार बनाया जाए लेकिन दूसरी ही तरफ बीजेपी यहाँ पर जीत के लिए ताक में बैटी हुई है ऐसे में यहाँ पर गहलोत सरकार के खिलाब गहलोत गुट के खिलाब बीजेपी डे अपनी रणीती बना ली है नमस्कार मैं पराणशी राठर और आप देख रही है नेक्स्ट नाइन नियूस इस वक्त की जो बेहत बड़ी खबर स्ताब्ड आई है जो सामने आया है कि आखिरकार पी एम नरेंद्र मोदी, राश्टे अध्यक्ष, जेपी नडड़ा और केंद्री ग्रह मंत्री अमेश शाह जी की क्या कुछ प्लानिंग प्लॉटिंग है क्या कुछ मास्टर प्लान है दरसर गहलोत सरकार को गहने के लिए अब 200 विधान सभाज छेत्रों में आक्रोश रेलिया निकाली जाएंगी बीजेपी की तरफ से दरसल आपको बता दें कि राजिस्थान में अशोग गहलोत की सरकार की चौथी वर्षगाट के मौके पर बीजेपी प्रदेश के सभी 200 विधान सभाज छेत्रों में आक्रोश रेलिया निकालेगी और गहलोत सरकार के 4 साल 17 दिसम्मर को पूरे होने को जा रही है ऐसे में गहलोत सरकार की 4 वर्षगाट के मौके पर बीजेपी पहले तो प्रदेश इस तरिये रेली करने की तैयारी कर रही थी लेकिन इसी बीच केंद्री ग्रह मंत्री अमिश शाहा और बीजेपी के राश्ट्रे अध्यक्ष जेपी नडड़ा के साथ साथ अन्ये बदल दी गई है गुजरात और हिमाचल प्रदेश के चुनाव के चलते दोसों विधान सबा छेत्रों में 17 नवंबर से 17 दिसंबर तक आक्रोश रेली की जाएगी और सरकार के खिलाफ यहां पर माहौल बना दिया जाएगा इतना ही नहीं आपको ये भी बता देएं कि रेल किसान कर्ज और बढ़ते अपराद महिला उत्पीडन के साथ साथ कॉंग्रेस के आंत्रिक असंतोश जैसे मुद्दो को लेकर लगातार अब गहलो सरकार को घेरने का प्रियास करती हुई दिखाई देगी इतना ही नहीं आपको ये भी बता देएं कि बीजेपी के प्रदेश पदा दिखारी भी शामिल होंगे जिसमें गहलो सरकार को घेरने और चौती वर्षकार पर ब्लैक पेपर जारी करने को लेकर चर्चा होगी इस तरीके से भारती जनता पार्टी यहां पर रणीती बनाती हुई दिखाई देने वाली देखना दिल चस्वोगा कि स सचेर पालेट यहां पर किस तरीके से बीजेपी को जवाब देते हैं हमारे इस रिपोर्ट में इतना ही बाकी की तमाम अप्टेट्स के लिए आप देखते रहें नेक्स्ट नाइन न्यूज